नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ravi llb में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम अंतर्राष्ट्रीय संगठन के महत्वपूर्ण टॉपिक यूनाइटेड नेशन के विषय में जानकारी देने वाले हैं और ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन आपको LLB, LLM, UPSC, PCS, NET, JRF सहित तमाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि लॉ से रिलेटेड नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अप्रैल 1945 को अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हुई। 26 जून 1945 को 50 देशों के प्रतिनिधियों ने संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर हस्ताक्षर किए। चार्टर संयुक्त राष्ट्र संघ का संविधान है। इसमें संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्यों और सिद्धांतों के विषय में विस्तारपूर्वक बताया गया है। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ आधिकारिक रूप से अस्तित्व में आया। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों में से एक है। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में 30 अक्टूबर 1945 को शामिल हुआ। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के कारण। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के पीछे कई कारण मौजूद थे। इसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण था सेकेंड वर्ल्ड वार का अनुभव। इस युद्ध में लाखों लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी और दुनिया तबाह हो गई। दुनिया के देशों ने महसूस किया कि उन्हें एक ऐसे संगठन की आवश्यकता है जो भविष्य में इस तरह के महायुद्धों को रोकने में मदद कर सके। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य इसके चार्टर के अनुच्छेद एक में निहित है। अनुच्छेद एक के अनुसार संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य विश्व शांति और सुरक्षा को बनाए रखना, मानव अधिकारों की रक्षा करना, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना तथा सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। संयुक्त राष्ट्र संघ अपने कार्यों और उद्देश्यों की पूर्ति के लिए छह प्रमुख अंगों की स्थापना किया है, जिनके माध्यम से अपने उद्देश्यों को पूर्ण करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ के छह मुख्य अंग: महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, सचिवालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद। संयुक्त राष्ट्र महासभा क्या है? संयुक्त राष्ट्र महासभा संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से एक है। यह विचार विमर्श, नीति निर्धारण और प्रतिनिधि अंग के रूप में काम करती है। महासभा में संयुक्त राष्ट्र के सभी एक सौ तिरानबे सदस्य राष्ट्रों का प्रतिनिधित्व होता है। महासभा विश्व की संसद की तरह है, इसीलिए यह विश्व की लोकतंत्र की अभिव्यक्ति है। महासभा की बैठकें प्रत्येक वर्ष न्यूयॉर्क शहर में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में आयोजित होती हैं। बैठकें आमतौर पर सितंबर से लेकर दिसंबर के मध्य होती हैं। महासभा की अध्यक्षता महासभा के अध्यक्ष करते हैं। महासभा के अध्यक्ष का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। महासभा के मुख्य कार्य एवं शक्तियों का निर्धारण संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के अनुच्छेद 10 से लेकर 17 तक में किया गया है।
संयुक्त राष्ट्र महासभा के मुख्य कार्य। सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासचिव की नियुक्ति और सुरक्षा परिषद के 10 अस्थायी सदस्यों का चुनाव कराना, संयुक्त राष्ट्र के बजट को स्वीकृति प्रदान करना और सदस्य राज्यों की वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन करना, संयुक्त राष्ट्र के सदस्यों की सदस्यता एवं निष्कासन से संबंधित स्वीकृति प्रदान करना, मानक निर्धारण और अंतर्राष्ट्रीय विधि के संहिताकरण की प्रक्रिया में भाग लेना, जाति, लिंग, धर्म या भाषा के भेदभाव के बिना सभी के लिए मानव अधिकारों और मौलिक स्वतंत्रताओं की प्राप्ति में सहायता प्रदान करना, सुरक्षा परिषद का ध्यान उन स्थितियों की ओर आकृष्ट कराना जिससे विश्व शांति और सुरक्षा को संकट उत्पन्न होने की आशंका हो, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर राज्यों की सिफारिश करना। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र का सबसे शक्तिशाली निकाय है, जिसकी प्राथमिक जिम्मेदारी अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना है। सुरक्षा परिषद में पंद्रह सदस्य हैं, इसमें पांच स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं। स्थायी सदस्यों में अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन शामिल है। इन स्थायी सदस्यों को सुरक्षा परिषद में वीटो का अधिकार हासिल है। दस अस्थायी सदस्यों का चुनाव महासभा में मतदान के जरिए होता है। सुरक्षा परिषद के मुख्य कार्यों में शामिल है शांति अभियानों में योगदान देना, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों को लागू करना, सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के जरिए सैन्य कार्रवाई करना, विरोधी देशों को बाध्य करना कि वे अपने विवाद का निपटारा शांतिपूर्ण तरीके से करें, महासभा में नए संयुक्त राष्ट्र सदस्यों के प्रवेश की सिफारिश करना, संयुक्त राष्ट्र चार्टर में किसी आवश्यक बदलाव को मंजूरी देना। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। आर्थिक और सामाजिक परिषद संयुक्त राष्ट्र का एक प्रमुख अंग है जो आर्थिक और सामाजिक विकास के क्षेत्र में नीति निर्धारित करता है। इसमें चौवन सदस्य होते हैं जिन्हें महासभा द्वारा तीन वर्षों के लिए चुना जाता है। आर्थिक और सामाजिक परिषद के महत्वपूर्ण कार्य अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, शैक्षिक और स्वास्थ्य मामलों का अध्ययन करना, गरीबों, घायलों और अशिक्षितों की मदद करके अंतर्राष्ट्रीय शांति बहाली के प्रयास करना, उच्च जीवन स्तर, पूर्ण रोजगार और आर्थिक और सामाजिक प्रगति को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक, सामाजिक और स्वास्थ्य समस्याओं के समाधान की पहचान करना, अंतर्राष्ट्रीय सांस्कृतिक और शैक्षिक सहयोग को सुविधाजनक बनाना, वैश्विक आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय चुनौतियों पर चर्चा करना, संयुक्त राष्ट्र संस्थाओं और क्षेत्रीय आयोगों के साथ साथ इनके सहायक निकायों से संबंधित कार्यों का समन्वय करना, सतत विकास के लिए समर्पित सहायक निकायों और संयुक्त राष्ट्र संस्थानों के एक विधिक परिवार को जोड़ना। संयुक्त राष्ट्र सचिवालय। संयुक्त राष्ट्र सचिवालय संयुक्त राष्ट्र का मुख्य प्रशासनिक अंग है। इसका नेतृत्व संयुक्त राष्ट्र महासचिव करता है। महासचिव की नियुक्ति महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर पाँच वर्षों के लिए की जाती है। सचिवालय संयुक्त राष्ट्र के दिन प्रतिदिन के कार्यों को चलाने के लिए जिम्मेदार होता है।
संयुक्त राष्ट्र के मुख्य कार्य शांति स्थापना और अभियानों का संचालन एवं प्रशासन करना, अंतर्राष्ट्रीय विवादों में मध्यस्थता करना, आर्थिक और सामाजिक समस्याओं का सर्वेक्षण करना, मानव अधिकारों और सतत विकास पर रिपोर्ट तैयार करना, अंतर्राष्ट्रीय विवादों को सुलझाने में मदद करना, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों का आयोजन करना, सुरक्षा परिषद के निर्णयों के क्रियान्वयन पर जानकारी एकत्र करना, सुरक्षा परिषद प्रस्तावों के क्रियान्वयन की जांच करना। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य न्यायिक अंग है। संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर के अध्याय 14 के तहत 1945 में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना की गई। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का उद्घाटन अधिवेशन 18 अप्रैल 1946 को हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में 15 जज होते हैं जो संयुक्त राष्ट्र महासभा तथा सुरक्षा परिषद द्वारा 9 वर्षों के लिए चुने जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्य कार्य संयुक्त राष्ट्र के सदस्य राष्ट्रों के बीच कानूनी विवादों को हल करना तथा संयुक्त राष्ट्र के अंगों विशेष एजेंसियों के अनुरोध पर कानूनी सवालों पर सलाहकार की भूमिका भी अदा करना है। संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद। संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद की स्थापना 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर द्वारा की गई थी। न्यास परिषद की स्थापना उपनिवेशिक अधीन क्षेत्रों के प्रबंधन एवं स्वतंत्रता व स्वशासन के लिए प्रोत्साहित करने के लिए किया गया था। न्यास परिषद का प्राथमिक कार्य न्यास क्षेत्र के लोगों की भलाई को बढ़ावा देना था। न्यास परिषद ने शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और आर्थिक विकास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। न्यास परिषद ने न्यास क्षेत्रों में स्वतंत्र सरकारों की स्थापना के लिए भी प्रोत्साहित किया। न्यास परिषद को 11 राष्ट्र सौंपे गए थे, जैसे कि टंगानिया, फ्रांस और ब्रिटेन आदि। ये देश अब या तो स्वतंत्र हो चुके हैं या किसी प्रभु सत्ता राज्य का हिस्सा है। साल उन्नीस सौ चौरानबे में आखिरी राज्य क्षेत्र की आज़ादी मिलने के बाद इस परिषद को निष्क्रिय कर दिया गया है। उम्मीद करते हैं आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि लॉ से रिलेटेड नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।